हेलो फ्रेंड्स, क्योंकि अभी फेस्टिव सीज़न चल रहा है तो इसलिए मैं आज आपके लिए बहुत ही हेल्दी, डिलीशियस और ट्रेडिशनल स्वीट गुंजियों की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। गुंजियों बनाने के लिए हमें चाहिए 250 ग्राम मैदा। यहाँ मैंने 250 ग्राम मैदा का यूज़ किया है। 200 ग्राम मावा, दो छोटे चम्मच सूजी, इसे मैंने हल्का सा घी डाल के हल्के ब्राउन कलर की इसे मैंने सेक लिया है। और घी मोयन के लिए यहाँ मैंने 250 ग्राम मैदा लिए तो मैं उसके अकॉर्डिंग वन फोर्थ कप यहाँ मोयन के घी ले रही हूँ। और ये मैंने थोड़े से काजू बादाम लिए हैं। यहाँ मैंने पिसी हुई चीनी एक कटोरी और यहाँ मैंने एक नारियल को ग्रेट कर लिया है। मावा, हम ये वाइट कलर का मावा आता है मार्केट से, हम इसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। कढ़ाई में हम अब मावे को रोस्ट करेंगे। हम अपने पूरा मावा इस कढ़ाई में डाल लेंगे। और मीडियम आंच पे हमें इसे भूनना है। ये अच्छे से पिघल जाएगा, धीरे धीरे करके पिघल जाएगा और हमें अच्छे से इसे ब्राउन कलर का, लाइट ब्राउन कलर का होने तक हमें अच्छे से भूनना है। भूनते समय ये थोड़ा धीरे धीरे कढ़ाई जब पिघलेगा तो ये कढ़ाई में चिपकेगा भी, बाद में ये अपने आप ही इकट्ठा, बीच में इकट्ठा हो जाएगा। तो आप अच्छे से इसे भून लीजिए। बस इसे कढ़ाई में छोड़िए मत, हल्के हाथों से करछी चलाते रहिए, धीरे धीरे ये मावा भुन जाएगा।
हमारा मावा यहाँ पर लाइट ब्राउन कलर का हो चुका है और ये भुन चुका है। अब हम गैस बंद कर देंगे और एक बड़ी प्लेट में हम इस मावे को निकाल लेंगे। पूरा मावा हम अच्छे से पैन से निकाल लेंगे। अब बड़ी प्लेट हमें इसलिए चाहिए क्योंकि इसमें मावा जल्दी ठंडा भी हो जाएगा और गुंजियों की फीलिंग भी हम इसी में बना लेंगे। तो पूरे मावे को हम अच्छे से इस पैन से निकाल लेंगे और जब तक ये मावा ठंडा होता है तक, तब तक हम गुंजों के लिए डो की तैयारी कर लेते हैं। एक बड़ी परात में मैंने यहाँ पर मैदा ले ली है। अब उसमें मैं यहाँ पे, यहाँ अब मैं इसमें मोरन डाल दूँगी। यहाँ हमें जितना भी आटा लिया है उसका वन फोर्थ हमें मोरन डालना है, क्योंकि मोरन जितना अच्छा होगा उतनी ही गुंजियाँ खस्ती और क्रिस्पी बनेगी। हम मोरन को यहाँ अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ मैं इस तरीके से मसल मसल के आटा में मोरन दूँगी, क्योंकि जितना अच्छा हमारा मोरन होगा उतनी ही अच्छी खस्ता हमारी गुंजिया बनेगी। तो मोरन का पता कैसे चलेगा? हमारा आटा यहाँ पर बंधने लग जाएगा। अगर आपका आटा बिखरता है तो आप और मोरन डाल सकते हैं। मेरा यहाँ पर अच्छे से आटा बन रहा है तो मेरा मोरन यहाँ पर परफेक्ट है। क्योंकि जितना अच्छा हम आटा गूँथेंगे उतनी ही अच्छी हमारी गुंजिया बनेगी। तो हमें बहुत थोड़ा थोड़ा पानी लेते हुए इस आटे को गूंथना है। बहुत ज़्यादा पानी हमें एक साथ नहीं लेना है, नहीं तो हमारा आटा पतला हो जाएगा और गुंजिया बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। हमें बहुत थोड़ा थोड़ा पानी लेते हुए यहाँ पर आटा गूंथ लेना है। देखिए मैं किस तरीके से पानी ले रही हूँ। थोड़ा थोड़ा पानी लेते हुए हमें यहाँ पर आटा गूंथना है और इसमें गूंथने गूंथते समय बहुत ही कम पानी की ज़रूरत होती है। एक बहुत थोड़े ही पानी में बहुत अच्छा आटा गुथ जाता है। हमारा यहाँ पे आटा अच्छे से गूंथ चुका है। अब हम इसे थोड़ा मसल मसल कर अच्छे से गूंथ लेंगे, क्योंकि जितना अच्छा हमारा आटा गुथेगा उतनी ही अच्छी हमारी रेसिपी बनेगी। देखिए यहाँ पर मैं किस तरीके से मसल मसल के आटा गूंथ रही हूँ इस तरीके से। और बहुत ज़्यादा हमें टाइट नहीं रखना आटे को और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है, बिल्कुल मीडियम हमें इसमें आटा लगाना है। देखिए ये देखिए किस तरीके से मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना और बहुत ज़्यादा हमें पतला भी नहीं रखना आटे को, एकदम मीडियम साइज़ का हमें मीडियम आटा लगाना है। अब हम इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रख देंगे, जब तक हम अपने गुंजियों की फिलिंग तैयार कर लेते हैं। यहाँ हमारा मावा ठंडा हो चुका है। हमें ये ध्यान रखिएगा, हमें मावा ठंडा होने पर ही हमें उसमें शुगर ऐड करनी है। गरम अगर हम गरम या हल्के गरम मावे में भी हम अपनी शुगर ऐड करेंगे तो गुंजियाँ बिल्कुल भी क्रिस्पी नहीं बनेगी, वो उसमें चीनी पिघल जाएगी। यहाँ तो हमें बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने सूजी इसमें ऐड कर दी है। सूजी का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और यहाँ ड्राई फ्रूट मैंने काजू, बादाम और पिस्ता को ग्रेट कर लिया था। यहाँ आप अपनी पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। यहाँ मैंने नारियल इसमें डाल दिया है। और पाउडर शुगर आपको जितना मीठा अच्छा लगता है, आप उस हिसाब से पाउडर शुगर की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ मैंने काजू बादाम डाल दिए। जितना मीठा आप लोगों को पसंद हो, आप उतना मीठा इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये हल्की मीठी ही अच्छी लगती है। यहाँ मैंने शुगर ऐड कर दी। अब इसे हम अपने सारे इंग्रेडिएंट्स को बहुत अच्छे से एक साथ मिला लेंगे। अच्छी तरह से हमें इसे मिला लेना है। अब यहाँ पर हम अपना आटा लेंगे और उसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। छोटी छोटी सी हमें लोइयाँ बनानी है और बहुत उन्हें पतला बेलना है, क्योंकि जितनी पतली हमारी पूड़ी होगी उतनी अच्छी हमारी गुंजियाँ बनेगी। तो हम सारे आटे के इस तरह से लोइयाँ बना के रख लेंगे। इस तरीके से मैंने सारे आटे की लोइयाँ बना के यहाँ पर रख ली है। और हम पूड़ी इसमें बेलेंगे। बहुत पतली पूड़ी हमें बेलनी है। इस तरीके से हम पूड़ी बेलेंगे।
यह हमारी पूड़ी पूरी मिल गई है और इस तरह का सांचा ये मार्केट में आपको लोकल शॉप से आसानी से मिल जाएगा। तो हमें उसके ऊपर इस तरह से अपनी पूड़ी को रखनी है और हमें इसमें अपनी बनाई हुई फीलिंग अच्छे से इसमें हमें दबा दबा के अच्छे से हमें डालनी है। हम चम्मच की सहायता से इसमें अपनी फीलिंग डाल देंगे। और हम इसके किनारों को बंद करने के लिए हम एक कटोरी में पहले ही पानी लेके रख लेंगे, या तो आप दूध भी ले सकते हैं। यहाँ मैंने पानी लिया है और अब इस तरीके से हम किनारों पर अच्छे से पानी लगा के इसे बंद करेंगे, क्योंकि गुंजियों का एक ही है कि इसे बंद, अच्छे से इसे बंद करना है, क्योंकि अगर ये खुल जाएँगी हमारी डीप फ्राई करते समय तो हमारा तेल भी खराब होगा, गुंजियाँ भी हमारी खराब हो जाएँगी। तो इस तरीके से हमें अच्छे से इसे दबा के बंद करनी है और ये जो एक्स्ट्रा आटा है हम इसे वापस रख लेंगे, इसे हम अगली पूड़ी में काम में ले लेंगे। तो इस तरीके से आप देखिए, इस तरीके से हमारी ये गुंजियाँ बनके रेडी हो जाएगी। तो हमें सारे ही आटे की इस तरह से हमें गुंजियाँ बना के रख लेनी है। अब हम इसे डीप फ्राई करते हैं।
यहाँ हमारी सारी गुंजियाँ बनके तैयार है।
अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। यहाँ पैन में हमने तेल लिया है। तेल हमें सही अच्छी क्वांटिटी में तेल लेना है, बहुत कम तेल नहीं लेना है। हमें यहाँ मैंने तेल को और बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है और मीडियम आंच पे अब हम इन्हें डीप फ्राई करेंगे। इस तरीके से आराम आराम से, या आप चमचे की सहायता से भी इसे डाल देंगे। यहाँ हमें तेल इस हिसाब से लेना है कि हमारी गुंजियाँ तेल में तैरे। अगर कम तेल होगा तो वो नीचे से जल जाएगी और इस तरीके से हमें पलट पलट के इसे तलना है। दोनों ही तरफ से हमें इसे पलट पलट के हल्के हाथों से इसे तलना है। धीरे धीरे अच्छे से इसे हमें देखिए, इसे पलट पलट के इस तरीके से हमें इसे डीप फ्राई करना है। और हमें बहुत इसमें ज़्यादा इसे ब्राउन नहीं करना है, हल्का क्रीमी ब्राउन लिए हुए कलर की ही हमें इसे तलना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ब्राउन अगर हम करेंगे तो ये ठंडी होने के बाद ऑलरेडी ब्राउन हो जाती है, तो इसलिए हमें बहुत क्रीमी ब्राउन इसे करना है, क्योंकि ठंडी होने के बाद ये अपने आप ही डार्क हो जाती है तो वो देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो इस तरीके से हमें पलट पलट के इसे तलेंगे और हल्के क्रीमी ब्राउन होने तक ही इसे तलेंगे।
हमारी गुंजियाँ फ्राई हो चुकी है। अब हम एक टिश्यू पेपर में इन्हें निकाल लेंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल एब्जॉर्ब हो जाए। अच्छे से हम तेल को यहाँ पर अच्छे से हम छान के इन्हें निकाल लेंगे। ये देखिए, मैं यहाँ आपको एक गुंजी तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए, कितनी क्रिस्पी बनी है और इसके अंदर की फीलिंग भी कितनी डिलीशियस लग रही है। ये खाने में भी बहुत टेस्टी बनी है। आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।